हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे hydrogen peroxide solution के बारे में, लेकिन उससे पहले दवाइयों की जानकारी पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को प्रेस करें। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं मेरे हाथ में hydrogen peroxide solution तीन परसेंट, जिसका इस्तेमाल फर्स्ट एड और एंटीसेप्टिक के रूप में किया जाता है। दोस्तों, हाइड्रोजन पानी और ऑक्सीजन का मिक्स किया हुआ कॉम्बिनेशन और सोल्यूशन होता है, जो कि काफ़ी हद तक फ़ायदा करता है, मतलब कटे जले में और बहुत से काम के लिए इसका इस्तेमाल किया किया जाता है। मैं आपको सब बताऊंगा इस वीडियो में। वीडियो को लास्ट तक देखें ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके हाइड्रोजन के बारे में। कई लोगों को हाइड्रोजन के पूरे फ़ायदों के बारे में पता नहीं होता है, वो सिर्फ इसका इस्तेमाल कान को साफ़ करने के लिए या फिर जख्म को साफ़ करने के लिए करते हैं। तो मैं आपको इस वीडियो में आज सब कुछ बताऊँगा इस ये किस किस काम में आता है। दोस्तों, जब हम पट्टी करते हैं किसी जख्म पर या घाव घाव पर, तो उसमें मवाद होती है, कीटाणु लगे होते हैं, पड़े होते हैं, बैक्टीरिया होते हैं। तो पहले जख्म पर या फिर उस पर घाव पर पहले हाइड्रोजन को डाला जाता है अच्छी तरह से और फिर उसे थोड़ी देर में साफ़ किया जाता है ताकि वो कीटाणु मर जाए और मवाद भी साफ़ हो जाए, जिससे कि जख्म जल्दी ठीक हो। दोस्तों, हाइड्रोजन का इस्तेमाल कान की मैल को साफ़ करने के लिए भी किया जाता है, कान की मैल को निकालने के लिए भी किया जाता है। अगर कान में पानी चला गया हो, बंद बंद लग रहा है या फिर कान में आवाज़ें आ रही हैं अजीब तरह की, तो इसे उसमें डालकर थोड़ी देर रखें कान में और फिर एक दो मिनट बाद पलटा दे कान को, ताकि वो जो भी प्रॉब्लम है कान में मैल फंसी हुई है वो निकल जाए। दोस्तों, इसका इस्तेमाल एलर्जी की प्रॉब्लम के लिए भी किया जाता है। हल्की फुल्की खुजली हो रही हो जहाँ जिस जगह पर उसे उस जगह पर इसे कॉटन की सहायता से लगा लें तो आराम काफ़ी हद तक हो जाता है। दोस्तों, फंगस की प्रॉब्लम है अगर किसी को, तब भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। जलने जल गया हो कोई हल्का फुल्का या कटने पर तब भी इसका इस्तेमाल किया जाता है और तुरंत आराम भी मिल जाता है, क्योंकि ये एक एंटीसेप्टिक होता है। दोस्तों, इसका इस्तेमाल मुहासों को ठीक करने के लिए भी किया जाता है। अगर मुहासे हो रहे हो किसी को, हल्के हल्के चेहरे पर दाने हो रहे हों, तो इसको कॉटन की सहायता से लगा लें। सुबह या फिर रात को एक टाइम ही लगाना होता है, रात को लगा लें तो, और या फिर सुबह एक टाइम कभी भी यूज़ करें और इससे मुहासे काफ़ी हद तक ठीक हो जाते हैं। नौखूनों को साफ़ करने के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। नौखूनों में मैल लगी हो या फिर नौखून चमक नहीं रहे हो तो इसे हल्के से पानी में डालकर उस नौखूनों को ब्रश से अच्छी तरह साफ़ करें तो नौखून चमकने लगेंगे। मुंह के छाले हो रहे हो किसी को बार बार तो पानी में हाइड्रोजन को मिक्स करके उसके गरारे करें तो छालों की प्रॉब्लम भी दूर हो जाती है। दोस्तों, अगर दांत किसी के पीले रहते हों, काले रहते हों, जैसे भी रहते हों तो दांतों को साफ करने के लिए भी hydrogen peroxide का इस्तेमाल किया जाता है। उसके लिए आपको क्या करना है, दांतों के लिए आपको थोड़ा सा पानी लेना है, उसमें हाइड्रोजन को डालकर एक ढक्कन और ब्रश से अच्छी तरह साफ करना है। तो दस दिन लगातार ऐसा करने से दांत चमकने लगेंगे और बिल्कुल उसमें पीलापन नहीं रह जाएगा। दोस्तों, इसके साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं, जैसे कि जलन, खुजली, चमड़ी पर लाली होना, तो ये नॉर्मल होता है, ऐसा ज़्यादा इसका कोई साइड इफ़ेक्ट तो नहीं होते हैं, लेकिन फिर भी एक बार अगर आपको कोई ऐसी प्रॉब्लम होती है तो डॉक्टर को ज़रूर दिखवाएं। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करके ज़रूर बताना कि वीडियो आपको कैसा लगा है। धन्यवाद।